हेलो एबरीवन आज हम बना रहे हैं सूजी और ब्रेट का बहुत ही कुरकुरा और टेस्टी नाश्ता जो की बनाना बहुत असान है और अगर आपको कुछ डिफरेंट स्टाइल की रेसिपी चाहिए तो ये रेसिपी आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी सबसे पहले छोटे साइज का ब्रेट लिया है मैंने चार पीस इसको हम तोड़ करके जार में डाल देंगे और इसको ग्रैंड करके हम इसका क्रम बना लेंगे एक क्रम हो चुका है इसको डाल देंगे एक मिकसिंग बाओल में इसीमें हम डाल देंगे ये आधि कटोरी सुझी तो ये बारीक वाली सुझी है इसमें हम डाल देते हैं नमक स्वाद के अनुसार 1 थीजपून चिली फ्लेक्स और 1 टीजपून सफेद तिल थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे एक से डिवर चम में डाल देंगे कुकिंग ओल कुकिंग ओल जो है बिना इसमेल वाली डालिएगा कोई कड़वा तेल मत डाल दीजेगा अब हम इसको मिक्स कर लेंगे इसका हम क्रम बना लेंगे इस तरीके से पहले हम इसको मिक्स कर लेंगे अब ये मिक्स हो चुका है तो एक बर्तन में अलग हम 4 टेबल स्पून के करीब सूखा इंग्रेडिएंट निकाल देंगे इसको साइड में रखते हैं अब बचे हुए मिक्चर को हम इसमें एक टेबल स्पून पानी डाल करके गूथेंगे ध्यान रहे इसमें पानी ज्यादा एड़ नहीं करना है क्योंकि इसमें ज्यादा पानी की जरूरत नहीं होती है ब्रेज में खुद का मॉश्चर होता है तो ये बहुत यासानी से कठा होने लगता है तो एक टेबल स्पून पानी में ही हम इसे गूथ लेंगे देखें याँ पर मैंने इसे गूथ लिया है अब हम इसको ढख करके रख देंगे जब तक हम बाकी की त्यारी करेंगे तब तक ये आटा भी सेट होता रहेगा अब यहाँ पर मैंने लिया है दो उबले हुए आलू जिसको हम मैश कर लेंगे क्वाइंटेटी बिल्कुल आप अपने इसाब से बढ़ा घटा सकते हैं जितनी आपको जरूरत हो आलू को साइड रख लेंगे अब यहाँ पर ले लेंगे हम ये ड्राइ इंग्रेजेंट जो हमने पहले ही निकाल करके रख दिया था दो टेबल स्पुन गेहु का आटा थोड़ा सा धनिया थोड़ा सा और नमक थोड़ा सा और सफेद तिल डाल करके इसका एक गाढ़ा घोल त्यार कर लेंगे नमक हमने शुरू में ही डाला था इस मिक्चर में लेकिन हमने थोड़ा आटा बढ़ाया है इसमें जिसके लिए मैंने डाल दिया इसमें नमक इसको हम गाढ़ा घोल करके त्यार कर लेंगे इस तरीके से जब तक यह फूलेगा हम इसको साइड में रखते हैं और कर लेते हैं बाकी के काम यहां पर मैंने अलू ले लिया है इसमें हम डाल देंगे 2 टेबल स्पून बारी कटा हुआ प्याज 2 टेबल स्पून टमाटर एक हरी मिर्ची थोड़ा सा हर्या धनिया भी डाल देंगे साथी हम इसमें डाल देंगे नमक स्वात के अनुसार और डाल देंगे चिली फ्लेक् तो जरूर डालिएगा अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं बिल्कुल इसमें चाट वाले स्मेल आ रही है तो देखिए हमारा मिक्षर बिल्कुल तयार है अब हम आटा को चेक कर लेंगे तो जैसे हमने आटा को गूत के रखा था उसके मुकाबले अभी आटा बहुत क्योंकि हमने इसमें सूजी का यूज किया है तो सूजी मॉशर को अब्सॉब कर लेता है थोड़ा सा पानी का छीटा मारेंगे और इसको मुलायम कर लेंगे इस तरीके से गूतते हुए और इस तरीके से गूतेंगे तो आटा भी सॉफ्ट हो जाएगा देखिए यह सॉफ् चकला ले रेंगे और उस पे आटा को स्मूध कर लेंगे लोई अपने हिसाब से दो या तीन तोड़ लेंगे लोई को सूखे आटा में डस्ट करके हम इसको बेलेंगे इसे हमें पतला ही रखना है जैसे हम रोटी बेलते हैं सेम वैसे ही यह बेल करके तयार हो जाएगा और फिर हम इसको बीच से कट करके इस तरीके से हमें पतला शीट चाहिए अब हम ले लेंगे आलू का स्टफिंग और इसको रखेंगे एक साइड पे आधा बचाएंगे हिस्सा और आधे इससे पे आलू को रख देंगे इस तरीके से स्टफिंग हम देख कर ही रखेंगे क् simply हम इसे fold करेंगे, यह अच्छे से seal हो जाता है, बस इस तरीके से हम press कर देंगे तो, इसी तरीके से जितना भी हमें नाष्टा त्यार करना है, हम इसी तरीके से सील कर लेंगे सब को तो हमें इसको चारो तरफ से इस तरीके से प्रेस करते हुए दबाते हुए शेप दे देना है तो यहां पे देखिए एक पीस बिल्कुल तयार हो गया है दूसरा भी हम सेम तरीके से तयार कर लेंगे और ऐसे ही बचे हुए सबी पीसेस को त्यार कर लेंगे तो अब हम ले लेंगे यहाँ पे जो हमने घोल त्यार किया था यह अभी काफी गाढ़ा लग रहा है तो एक चमच और हम इसमें पानी डालेंगे थोड़ा सा लूज हो जाएगा एक बार अच्छे से मिक्स करेंगे और अब हम एक पीस उठाएंगे इस तरीके से इसमें लपेटेंगे तेल को मैंने गरम होने के लिए रख दिया था म्यूजम फिलेम पे मैंने तेल को गरम कर लिया है और म्यूजम फिलेम पर ही हम इसे फ्राइ करेंगे अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा ऐसे ही डिफरेंट रेसिपी के लिए तो देखिए एक साइट का हो गया है तो हम इसे पलटना भी शुरू कर देंगे आपको मेरे रेसिपी कैसी लगती है और आप ये वीडियो कहां से देख रहे हैं कॉमेंट करके बताना मत भूलिएगा तो मीडियम फिलिम पर ही हम सारा काम करेंगे यहाँ पर देखिए मैंने अलट पलट के बहुत यच्छे से इसे फ्राइ कर लिया है बहुत यच्छा गोल्डन सा कलर भी आ गया है एकदम क्रिस्पी और करारा हो गया है तो यहाँ पर सभी को हम बाहर निकाल लेंगे तो चलिए अब हम इसे फटा फट से सर्फ कर लेते हैं इस तरीके से नए तरीके से इस रेसिपी को बनाईएगा आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा आप इसे टिफिन में भी बच्छों को बना करके दे सकते हैं मेहमानों को खिला सकते हैं साम के चाय के साथ भी उससे क्या होगा मेरी हर वीजो की नोचिफिकेशन मिलेगी आपको सबसे पहले मिलते हैं एक नए रेसिपी के साथ एक नए वीजो में तब तक के लिए लाहाफीज